हाय फ्रेंड, आज हम यूपी में बनने वाला नाश्ता बनाएंगे। इसके लिए मैंने चार कप गेहूं का आटा लिया है, नमक स्वाद अनुसार और आधा चम्मच के करीबन मैंने जीरा लिया है। फ्रेंड, ये मैंने एक चम्मच कसूरी मेथी का इस्तेमाल किया है। फ्रेंड देखिए इस तरह से, और एक चम्मच मैंने अजवाइन लिया है जो मैंने बीच हथेलियों में इस तरह से रगड़ कर डाल दिया है। इसके बाद में हम एक चौथाई चम्मच के करीबन हींग डालेंगे और मैं हरा धनिया पत्ती डालूंगी। फ्रेंड, इसे मैंने अच्छे से धुल लिया है और फिर काटा है। फ्रेंड, आप अपनी श्रद्धा के अनुसार हरा धनिया पत्ती का इस्तेमाल कर सकती हैं। देखिए मैंने इन सभी चीज़ों को डालकर अब हम मिक्स करेंगे और पानी की सहायता से एक अच्छा सा डो बना लेंगे। फ्रेंड, जिस तरह से हम पूड़ी का डो बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हम डो बनाकर तैयार करेंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने डो बनाकर तैयार कर लिया है। इसमें लगभग एक गिलास पानी का इस्तेमाल हुआ है। फ्रेंड, मेरा डो बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार है। अब हम इसे ढक कर दस मिनट के लिए रख लेंगे। अब इसके बाद में हम चना दाल लेंगे। फ्रेंड, ये आधा किलो चना दाल होगी। इसे मैंने रात भर भिगो कर रखा था। अब हमारी दाल भीग कर तैयार है। अब हम इसमें के लिए मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने अदरक कद्दूकस करके लिया है आधा इंच और काली मिर्च ली है दस दस से बारह मैंने लौंग लिए हैं साबुत, और ये लहसुन लिए हैं कली पंद्रह और छः से सात हरी मिर्चें ली हैं फ्रेंड, और हरी धनिया पत्ती लिया है। अब हम मिक्सी ग्राइंडर के जार को लेंगे, उसमें हम चना दाल डालेंगे और चना दाल डालने के बाद में हम जो मसाले लिए थे हरी सब्जी जैसे कि लहसुन और हरी मिर्चें, हरी धनिया पत्ती और काली मिर्च, लौंग, इन सभी चीज़ों को डालकर डालेंगे हम। इसके बाद में हम फ्रेंड ये ताज़ा नारियल है, आप इसे भी डाल सकती हैं। अगर आपके पास हो तो आप डालिएगा, ना हो तो ना डालिएगा फ्रेंड, ये कोई ज़रूरी नहीं है, बस इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे। फ्रेंड देखिए मैंने इन सभी चीज़ों को डाला है। अब हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। नमक डालने के बाद में हम इसे पीस लिए हैं। फ्रेंड, ये दरदरा पीसा है मैंने, इसे महीन पेस्ट नहीं बनाया है। देखिए फ्रेंड, ये बिल्कुल दरदरा है, मैंने महीन पेस्ट नहीं बनाया। अब हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे फ्रेंड, और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। देखिए इन सभी चीज़ों को डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए मैंने मिक्स कर कर लिया है, ये मिक्स करके इस तरह से दिख रहा है। अब हम जो आटा लिए थे उसके रोटी बेल लेंगे। देखिए इस तरह से इस मोटाई की रोटी बेलेंगे, थोड़ी बड़ी साइज़ की ही बेलेंगे फ्रेंड। जब हमारी रोटी बेल जाए तब हम इसमें जो मिश्रण तैयार करके रखे थे चना दाल का, उसे इस तरह से लगा लेंगे और इसे हम पलट लें, इस तरह से मोड़ लेंगे। फ्रेंड ये बहुत आसानी से मुड़ जाता है और आप इसे इस किनारों से दबा लीजिएगा और इसके बाद में हम इसे बीच से इस तरह से काट लेंगे। आप चाकू की सहायता से काट सकती हैं, मैंने पिज़्ज़ा कटर की सहायता से काट लिया है। अब हमारा देखिए इस तरह से, अब हम इसे इस तरह से दबा लेंगे। जो काटे हुए हिस्सा है उसे हम इस तरह से दबाएंगे। दोनों में हम मैंने इस तरह से दबा लिया है ताकि जो आ, हमारा मिश्रण बाहर ना निकले। अब हम कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। मैंने रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया है फ्रेंड। अब हम जब हमारा तेल गरम हो जाए तब हम इसे इस तरह से डालेंगे और एक तरफ जब सिक जाए तब हम दूसरी तरफ से इस तरह से सेक लेंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने दोनों को डालकर इस तरह से अच्छी तरह से सेक लिया है। अलट पलट के हमारे जो ये नाश्ता है बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। आप इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं और बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं। फ्रेंड, अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। देखिए फ्रेंड, हमारा नाश्ता बिल्कुल बनकर तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना है फ्रेंड।